चलिए सभी को जय हिंद, वंदे मातरम। सभी कैसे हैं? I hope अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और अपनी स्टडीज़ आप अच्छे से कर रहे होंगे। सभी बच्चों से गुजारिश है फटाफट जुड़ जाएं। आ, सभी को जय हिंद। कांस्टेबल राम, कुंदन, लखादीर, रोहित, सोनू, अजय, सभी को जय हिंद, सभी को गुड इवनिंग, सभी को जय हिंद। फटाफट सभी बच्चे चैट में अपना नाम जरूर लिखें जो जो बच्चे हैं, ताकि हम स्टार्ट कर सकें आज की क्लास को, ठीक है। और जैसा कि आपको पता है कि जन्माष्टमी का ऑफर चल रहा है 40% ऑफ का, तो जो जो स्टूडेंट्स चाहते हैं अपने फ्रेंड्स को, रिलेटिव्स को बताना, तो प्लीज़ ज़रूर बताएं, उनको बताएं ये ऑफ़र चल रहा है और ये सभी कोर्सेज़ के ऊपर वैलिड है। बस ध्यान रखना है थर्टी फर्स्ट तक ये जो प्लान है ये आपका वैलिड रहेगा, डिस्काउंट आपको 40% मिलेगा कोई भी ऐप परचेज पर, ठीक है। तो उसका ज़रूर ध्यान रखना। जय हिंद शिवेंद्र, दीपक, रोहित, ओके। चलिए आज जैसा कि आपको पता है कि हम नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं और चैप्टर का नाम है कार्य, ऊर्जा एवं शक्ति। फटाफट जुड़ जाएं। ओके राहुल जय हिंद, जय हिंद भूमिहार, राजेश जय हिंद, ओमवीर जय हिंद, जय हिंद लक्ष्य। चलिए I think सभी बच्चे जुड़ चुके हैं और आज हम नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे जो कि है कार्य, ऊर्जा एवं शक्ति। काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है, अच्छा चैप्टर है, इजी चैप्टर है। जो जो चीज़ें मैं आपको इसमें बताऊंगा थ्योरेटिकली आप उसको अच्छे से पढ़ लेना, फिर साथ साथ हम क्वेश्चंस भी करते रहेंगे, क्वेश्चंस की आप बिल्कुल टेंशन मत लेना, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ओके, एग्जाम कब होगा सर जी? एग्जाम कब होगा? अभी तक कुछ डेट नहीं आई है। ओके चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे किसके बारे में? कार्य के बारे में। कार्य यानी कि वर्क। अब देखिए सबसे पहले जब हम चैप्टर पढ़ते हैं जिसमें हम तीन चीज़ें अलग अलग कर लेते हैं, एक होगा वर्क, एक होगा एनर्जी, एक होगा पावर। तो सबसे पहले हम यहाँ पर क्या करेंगे, सबसे पहले हम करेंगे इसके अंदर कार्य, ठीक है। कार्य यानी कि हमारा वर्क। अब ये जो वर्क है इसको पहले समझ लेते हैं, फिर मैं थ्योरी पे आता हूँ। अगर आप यहाँ पर डायग्राम देखेंगे, देखिए वर्क जो होता है, कार्य जो होता है, अगर हम उसकी बात करें तो कार्य का मतलब होता है जब कोई इंसान या फिर कोई वस्तु या फिर कोई व्यक्ति किसी भी दूसरी वस्तु को एक जगह से दूसरी जगह तक पहुंचाए, यानी कि आप कह सकते हो कि जब उसकी स्थिति के अंदर परिवर्तन लेके आए तब हम बोलते हैं कार्य हुआ। कार्य तब होता है जब किसी वस्तु की पोजीशन यानी कि स्थिति बदलती है। जैसे कि सबसे पहले आप देखिए यहाँ पर एक द्रव्यमान है, इस द्रव्यमान पर मैंने एक बल लगाया F, ठीक है। अब थोड़े टाइम बाद ये जो द्रव्यमान है ये यहाँ से यहाँ आ गया, तो लेट से इसने कितना विस्थापन किया, लेट से इसने A विस्थापन किया, तो A विस्थापन इसने किया है, S बोल दो जो आपको अच्छा लगे। कई जगह S use होता है, कई जगह X use होता है, कई जगह आप कोई भी यूज़ कर सकते हो। तो चलिए एक बार यहाँ पर एस रख लेते हैं, ठीक है। तो आपने एफ लगाया बल जिससे कि एस विस्थापन हुआ, यानी कि एस तक अपनी वो जगह को उसने चेंज किया, तब हम फिजिक्स में बोलते हैं कि कार्य हुआ। क्या बोलते हैं? कार्य हुआ। अब देखिए यहाँ पर दो चीज़ समझने वाली है, एक तो ये कि ये फोर्स जो है ये कार्य कर रहा है, तो यहाँ पर हम बोलेंगे वर्क डन बाय फोर्स। हम क्या बोलेंगे? वर्क डन बाय फोर्स, यानी कि कार्य जो हुआ है वो इस बल के द्वारा हुआ है। तो जो भी बल जो इस चीज की पोजीशन को चेंज कर रहा है हम बोलेंगे कार्य उसके द्वारा हुआ है। तो यहाँ पर कार्य किसके द्वारा हुआ है? वर्क डन बाय फोर्स। और वर्क डन किस पे हुआ है? तो वर्क डन हुआ है इस ब्लॉक पे। तो दो टर्म होती है, work done on body, work done कौन कर रहा है और वर्क डन किस पे कर रहा है, ये दोनों टर्म्स आपको अच्छे से आनी चाहिए, ठीक है। न्यूमेरिकल्स करा दिए नीलेश, जितने आते हैं, जितना लेवल है उसके सारे हिसाब से मैंने सारे क्वेश्चन करवा दिए हैं। बाकी जब टाइम मिलेगा एंड में अपन मिक्स क्वेश्चन भी कर लेंगे, बट आई थिंक ये इनफ है। हमने करीबन दस बारह लेक्चर ऑप्टिक्स के ले लिए हैं, तो साथ साथ भी मैंने क्वेश्चंस काफ़ी न्यूमेरिकल कराए हैं मिरर के अंदर, तो आप उस क्लास को देखें। और अदरवाइज एंड में भी मैंने मिक्स क्वेश्चंस करवाए हैं, यही आपका लेवल है। अदरवाइज और करवाऊंगा तो आपके कोर्स से रेलेवेंट नहीं होगा, तो कोई मतलब नहीं है टाइम ख़राब करने का, ठीक है। बात समझ में आ गई? तो जितना मैंने आपको अभी कराया है वो इनफ है, ठीक है, इनफ है। ऑप्टिक्स से कम से कम पचास क्वेश्चन तो मैंने करवा दिए होंगे, पचास साठ, ठीक है, ओके। चलिए, तो ये होता है वर्क। तो वर्क ध्यान रखना, कार्य जो होता है एक तो बल के द्वारा होता है और किसी वस्तु के ऊपर होता है। तो यहाँ पर दो चीजें आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। अब बहुत सिंपल सी चीज़ है कि ये कार्य जो होता है इसका फॉर्मूला क्या होता है, सूत्र क्या होता है। तो अगर हम कार्य के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंटर्स पे बात करें तो सबसे पहले यहाँ पर आप एक चीज़ देखेंगे क्या कि कार्य का फॉर्मूला क्या है। अभी तो यहाँ पर आपको दिख रहा है कार्य क्या होता है, बल इंटू विस्थापन। पर असल में अगर मैं आपको बोलूं कि कार्य का असली में फॉर्मूला क्या होता है, तो कार्य होता है एफ डी कॉस थीटा। अगर आप यहाँ पर थोड़ा सा गौर करेंगे तो यहाँ पर एफ क्या है, बल है, डी विस्थापन है। आप एक्स लिखो एस लिखो, उससे कुछ फर्क नहीं पड़ता। और कॉस थीटा यहाँ पर एक नई चीज़ आपको देखने को मिल रही है, तो ध्यान रखना ये कॉस थीटा जो है ये एंगल है, है ना, ये कोण है, और ये कोण किसके बीच में है, ये कोण एफ और डी के बीच में है। किसके बीच में है, बल और विस्थापन के। मैं आपको यहाँ पर समझा देता हूँ। लेट से ये एक मेरा बल है जो इस दिशा में लग रहा है और ब्लॉक को ये लेट से इस दिशा के अंदर ही विस्थापित कर रहा है। तो अगर आप देखेंगे कि बल की दिशा ये है और विस्थापन की दिशा ये है, तो हम बोलेंगे दोनों के बीच का कोण कितना है, जीरो डिग्री। अगर आप विस्थापन ऐसे करा रहे हैं पर बल आप इस एंगल पे लगा रहे हैं, तो यहाँ पर ये एंगल जो होता है ये आपको बताता है कि फोर्स और डिस्प्लेसमेंट यानी कि विस्थापन में एंगल क्या है, दोनों एक दूसरे से कितने कोण पर है। ठीक है, बात समझ में आ गई। इसका मतलब ये है कि F और D के बीच का जो एंगल होता है, कोण होता है, वो भी हमारे लिए अहमियत रखता है, हम इसको मिस नहीं करेंगे। कई बच्चे बोलते हैं कि सर Work का फॉर्मूला सिर्फ फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, बल इंटू विस्थापन होता है। नहीं, वो एक पर्टिकुलर केस है, वो एक परिस्थिति में ही होता है। अदरवाइज अगर हम जनरल सूत्र की बात करें तो जनरल सूत्र में ध्यान रखना ये होता है एफ डी कॉस थीटा। हो गया, पहला पॉइंट समझ में आ गया। आगे जाके मैं अभी आपको बताऊंगा कि कब वो मैक्सिमम होता है, कब वो मिनिमम होता है, कब वो जीरो होता है। बस अभी आपको यहाँ पर ये ध्यान रखना है कि यहाँ पर क्या चीज़ आपको करनी है। ठीक है, बात समझ में आ गई। ओके, अब देखिए नेक्स्ट आता है इसके अंदर इसकी यूनिट क्या है। अब देखिए यूनिट बहुत इंपॉर्टेंट है, इसकी यूनिट पे क्वेश्चंस काफ़ी बनते हैं, तो ध्यान रखना दोनों यूनिट की बात कर लेते हैं। एक एसआई यूनिट होती है स्टैंडर्ड इंटरनेशनल, उसमें जूल इसकी यूनिट होती है बिल्कुल। एक इसके फॉर्मूले से भी निकाल सकते हो, बल इंटू विस्थापन इंटू कॉस थीटा। देखो कॉस थीटा एक ऐसी राशि है जिसकी कोई भी यूनिट यानी कि मात्रक नहीं होता, बट हमें ये तो पता है बल का क्या होता है, विस्थापन का क्या होता है। तो बल नापते हैं न्यूटन में, मीटर में, तो जूल हो गया, न्यूटन मीटर हो गया। और क्या बन सकता है, अगर मैं न्यूटन को और खोल दूं, न्यूटन यानी कि फोर्स, फोर्स क्या होता है, फोर्स होता है एम ए, द्रव्यमान इंटू त्वरण यानी कि मास इंटू एक्सेलरेशन। तो अगर मैं इसको और खोलूंगा तो ये बन जाएगा KG metre upon second square, और एक मीटर ऑलरेडी है, तो आप देख सकते हैं ये तीनों के तीनों जो मात्रक हैं ये कार्य के हैं यानी कि Work के हैं, बट कैसे हैं, एसआई यूनिट के हैं। कैसे हैं, एसआई यूनिट। बात समझ में आ गई। पर अगर मैं आपको बोल दूं कि नहीं मुझे तो सीजीएस में निकालना है, मुझे किस में निकालना है, सीजीएस में, तो क्या करना है, तो सीजीएस के भी कर लेते हैं। चलिए, तो अगर मैं सीजीएस पद्धति में निकालूं तो ध्यान रखना जूल को लिखा जाता है अर्ग में, किस में लिखा जाता है, अर्ग में। ठीक है, उसके बाद न्यूटन को लिखा जाता है डाइन में, तो ये हो गया डाइन, और मीटर को सेंटीमीटर में। और अंतिम वाली क्या बन जाएगी, केजी की जगह हो जाएगा gram centimetre square upon second square. तो ये सारी यूनिट कौन सी हो गई, तो ये सारी यूनिट हमारी सीजीएस की हो गई। क्लियर है सभी को? ओके, बात समझ में आ गई। अब यहाँ से कुछ चीज़ें जो आपको समझनी है वो होता है कि यहाँ पर रिलेशन कैसे पूछे जाते हैं। अगर आप यहाँ पर जूल देखेंगे और अर्ग देखेंगे, इन दोनों में आपको संबंध पता होना चाहिए। तो ध्यान रखना एक जूल जो होता है वो 10 की घात सेवन अर्ग के बराबर होता है। ये एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। जैसे हमें वो पता है ना, एक न्यूटन जो होता है वो दस की घात पाँच डाइन होता है। तो ध्यान रखना यहाँ पर हम बात कर रहे हैं किसकी, कार्य की। तो कार्य में जूल और अर्ग के बीच का संबंध क्या होता है, टेन की पावर सेवन। अगर उल्टा कर दें तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। अगर एक अर्ग का पूछ लिया तो वो दस की घात माइनस सेवन जूल हो जाएगा। बात समझ में आ गई? तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जिसका आपको ध्यान रखना है ताकि आपको कोई भी कंफ्यूजन इसमें ना हो। अब रही बात कि ये कैसी राशि है, तो ध्यान रखना अदिश राशि बहुत महत्वपूर्ण ये चीज़ है। तो ये यूनिट वाला आई थिंक सभी को समझ में आ गया होगा, बहुत ही सरल सी चीज़ है, पर आपको दोनों में याद करना है, सीजीएस में और, और एसआई के अंदर, ठीक है। अब सर एक बार पंजाबी, पंजाबी बोल दांगे जो की है, ठीक है, पंजाबी तो आप इतना ही बोल देंगे, ठीक है, बोल दांगे इकट्ठे होके, ठीक है। अभी चलो यहाँ पर ये समझो, मैं आपको ये समझा रहा था कि ये कैसी राशि है, तो ध्यान रखना दी। देखो क्या होता है कि कार्य का जो सूत्र होता है इसमें जो एफ एस आता है, ये बल क्या है, बल भी एक वेक्टर राशि है। कैसी राशि है, वेक्टर, यानी कि सदिश। और अगर मैं एस को देखूं, एस क्या है, विस्थापन यानी कि डिस्प्लेसमेंट, और ये भी कैसी राशि है, वेक्टर यानी कि सदिश। तो जब दोनों ही राशियां हमारी सदिश है तो कई बच्चों को लगता है कि यार ये कार्य भी सदिश होगा, क्योंकि कार्य के दोनों, कार्य के फॉर्मूले के अंदर दोनों राशियां अगर सदिश है तो ध्यान रखना जरूरी नहीं है कि कार्य भी हमारा वर्क भी सदिश हो। इसलिए ध्यान रखना जो वर्क होता है वो हमारा स्केलर होता है। क्या होता है, स्केलर, यानी कि अदिश, ठीक है। वैसे थोड़ा सा ये अगर मैं अच्छे से समझाऊं, वैसे आपके कोर्स में नहीं आता बट मैं बता देता हूं, ये जो कार्य होता है इसके अंदर दोनों वेक्टर राशियों का डॉट प्रोडक्ट होता है। डॉट प्रोडक्ट का मतलब होता है जब दो सदिशों का मैं गुणनफल करता हूं डॉट से तो उसका आंसर हमेशा स्केलर होता है, यानी कि अदिश होता है। तो ये चीज़ भी आप ध्यान रखना, ये इंपॉर्टेंट है कि ये कैसी राशि है, स्केलर। अब चलिए लास्ट चीज़ देख लेते हैं, कार्य जो है हमारा, कार्य जो है हमारा उसकी विमा क्या है। तो विमा निकालना बहुत आसान है, आप यहाँ से निकाल दो इसकी विमा, KG metre square upon second square. तो देखिए एम आ रहा है एक बार, लेंथ आ रही है दो बार और टाइम आ रहा है माइनस दो बार। तो ये इसकी क्या हो गई, विमा हो गई, यानी कि डायमेंशन हो गई। डायमेंशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, स्टार लगा रहा हूँ तो इसको बहुत अच्छे से आपको पढ़ना है। विमा पे क्वेश्चंस कई बार पूछा गया है। यहाँ तक सभी बच्चों को क्लियर है, कमेंट बॉक्स में एक बार यस जरूर लिख देना, ठीक है। यहाँ तक सभी को समझ में आ गया है। अब यहाँ पर देखो मैं कुछ चीज़ें आपको समझाना चाहता हूँ, बिकॉज कई बार हमें क्वेश्चन पूछा जाता है। हाँ, डॉट प्रोडक्ट स्केलर होता है नीलेश। अच्छा, कई बार क्या होता है कि आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि एक कार्य कहीं पर हो रहा है, फोर्स लग रहा है और आपको पूछ ले कि कार्य कब होता है कब नहीं होता है, ठीक है। अगर आप यहाँ पर देखेंगे पहले केस के अंदर, ठीक है, देखो मैंने आपको क्या बोला था, आपको देखना है बल को, कौन सा बल कार्य कर रहा है वो महत्वपूर्ण है। जो बल कार्य कर रहा है, जो बल उसकी स्थिति में परिवर्तन ला रहा है वह कार्य करता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर पहला एग्जाम्पल, ये सिर्फ समझाने के लिए ताकि आपको समझ में आए। पहला एग्जाम्पल क्या है, देखिए ये बॉक्स भी आगे की तरफ जा रहा है और ये बल भी लड़की आगे की तरफ लगा रही है, यानी कि direction of force, direction of motion जब एक होंगे तो क्या कार्य होगा? बिल्कुल होगा, क्योंकि आपकी वस्तु जो है वो हिल रही है। तो इस वाले केस में हम क्या बोलेंगे, हाँ कार्य कर रहा है, कार्य हो रहा है, बिकॉज ये बॉक्स जो है उसकी जगह चेंज हो रही है और बल और बॉक्स की दिशा कैसी है, सेम है, तो हम बोलेंगे हाँ यहाँ पर कार्य हो रहा है। दूसरा केस क्या, देखो दूसरे केस में लड़की जा रही है आगे की तरफ, पर उसने बैग उठाया हुआ है ऊपर की ओर। अगर आप देखेंगे बैग पे उसने फोर्स लगाया है ऐसे, बट वो चल रही है ऐसे। आपको लगेगा कि यार बैग तो विस्थापित हो रहा है, पर बैग विस्थापित नहीं हो रहा है, बैग को आपने नीचे से उठाया है, आपने बैग का विस्थापन ऊपर किया है। आप ऐसे समझ सकते हो, चाहो तो ऐसे समझ लो कि आपका जो बैग है वो आपने नीचे से उठाया तो आपने फोर्स लगाया ऐसे, पर आप जा कैसे रहे हो ऐसे। तो यहाँ पर दोनों की दिशा कैसी हो गई, 90 डिग्री। कैसे हो गई, 90 डिग्री। आगे जाके मैं भी आपको समझाऊंगा भी, पर ध्यान रखना जब भी 90 डिग्री होता है तो कोई कार्य नहीं होगा, कोई कार्य नहीं होगा। इस वाले केस में और इस वाले केस में बहुत ज़्यादा फर्क है। इस वाले केस में आप देखेंगे ये बल भी ऊपर लगा रही है और इसका विस्थापन भी ऊपर हो रहा है, दोनों की दोनों की दिशा कैसी है, डायरेक्शन कैसी है, सेम है, तो यहाँ पर कार्य होगा, बिल्कुल यस है। यस का मतलब है यहाँ कार्य हो रहा है। ये वाले केस में भी कार्य नहीं होगा। अब ये लड़की जो है ये बॉक्स को उठा के सीधा चल रही है, इसका मतलब ये है कि इसने कार्य तो बल तो ऐसे लगाया पर चल कैसे रही है आगे। अब दोनों के बीच का कोण फिर कितना हो गया, 90 डिग्री, तो 90 डिग्री पर कोई कार्य नहीं होता। क्या सभी को ये समझ में आ गया? ये सिर्फ एक समझाने के लिए है, अंडरस्टैंडिंग के लिए है। अब मैं यहाँ पर एक चीज़ आपको ऐड करके ज़रूर बताऊंगा, चेक कर लेते हैं पहले, आगे तो नहीं आएगा फिर मैं आगे बताऊंगा, चलो आगे आएगा। अच्छा, एग्जाम्पल की बात करते हैं तो बहुत सिंपल सिंपल इसके एग्जाम्पल हैं। किसान का हल चलाना, साइकिल चलाना, खेलना, ये सभी के सभी कार्य हैं बिकॉज इसके अंदर आपका विस्थापन होता है। तो इसमें आई थिंक हम इतना टाइम ख़राब नहीं करेंगे, ये सिंपल सी चीज़ है। अब यहाँ से मेन आता है कि ये मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया कि जो कार्य होता है उसका फॉर्मूला होता है एफ एस कॉस थीटा। क्या होता है, एफ एस कॉस थीटा। आप इस डायग्राम में देखेंगे तो एफ कॉस थीटा ये होता है, ये हमारा बल है और ये हमारा एफ कॉस थीटा है, ठीक है। बेसिकली होता है क्या, मैं आपको शॉर्ट में बता देता हूँ। समझो ये मेरा विस्थापन है और ये मेरा बल है और ये एंगल कितना है, थीटा है। तो कार्य इस दिशा में ही होगा, तो इस दिशा में कार्य कितना होगा, तो ये इसका जो घटक होता है वो एफ कॉस थीटा होता है। तो ये टोटल हो जाता है एफ डी कॉस थीटा। तो ये एफ डी कॉस थीटा आता कैसे है, वो यहाँ से आता है, ठीक है। यानी कि इस बल का हमने घटक विस्थापन की दिशा में ले लिया। ये बस एक नॉर्मल सी बात है, आपको डेरिवेशन नहीं करना है, बस आपको ये देखना है कि इसका फॉर्मूला क्या होता है। ये मैंने आपको ऑलरेडी अभी बता दिया है। अब यहाँ से जो मेन चीज़ आती है वो आते हैं इसके केसेस, यानी कि कौन सा केस क्या लगता है। अब मैं यहाँ पर आपको खुद से पहले बताऊंगा। केस नंबर एक ले लेते हैं। केस नंबर वन, अब ये इंपॉर्टेंट अच्छे सुनना। कार्य क्या था? एफ डी कॉस थीटा हो गया। अब अगर मैं बोलता हूं कि थीटा का मान हो गया जीरो डिग्री, थीटा का मान कितना है? Zero degree. जीरो डिग्री का क्या मतलब है? जीरो डिग्री का मतलब है ये मेरे बल की दिशा, यही मेरे विस्थापन की दिशा, तो इसको हम बोलते हैं जीरो डिग्री। जीरो डिग्री का मतलब जो दोनों एक ही दिशा में हो, है ना, तो इसको हम बोल देते हैं सेम डायरेक्शन। क्या बोलते हैं? सेम डायरेक्शन, एक ही दिशा में है। अगर बल और विस्थापन एक ही दिशा में होता है तो हमें थीटा का मान कितना लेना है? जीरो डिग्री, ठीक है। अब बात आती है कि इस समय कार्य का मान कितना हो जाएगा, तो ध्यान रखना जीरो डिग्री यानी कि कॉस जीरो डिग्री कितना होता है? कॉस जीरो डिग्री होता है वन। क्या होता है? वन। यानी कि इसका मान कितना हो गया? एक हो गया। तो हमारा कार्य क्या हो गया? एफ और डी। अब ये जो एफ डी कार्य है ये हमारा मैक्सिमम कार्य होता है। क्या होता है? मैक्सिमम वर्क, यानी कि सबसे अधिकतम कार्य होता है। तो आपको प्रश्न पूछा जाता है सबसे पहले कि कितने कोण पर अधिकतम कार्य हो सकता है, कितने कोण पर जो सॉरी जीरो डिग्री पर कार्य कितना होता है, अधिकतम कार्य का मान कितना होता है, परिमाण कितना होता है, तो आप क्या कर दोगे? एफ डी। तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ से पूछी जा सकती है। क्लियर है सभी को? तो ये हमारा पहला केस हो गया, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर मैं आपको एक आ, सिंपल सा क्वेश्चन बताता हूँ। आप इस क्वेश्चन को एक बार पढ़ें। वह व्यक्ति कितना कार्य करेगा जो 12 न्यूटन के बल के साथ एक डिब्बे को 5 मीटर आगे की ओर धकेल रहा है। अब आप अगर यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर यह बोल रहा है कि एक डब्बा है, इस डब्बे पे फोर्स कितना लग रहा है? 12 न्यूटन, और ये डब्बा यहाँ से यहाँ तक आ गया, तो इसका विस्थापन हमेशा सेंटर से सेंटर नापते हैं, ठीक है। तो इसका विस्थापन कितना हुआ? इसका विस्थापन हुआ 5 मीटर। तो कितना कार्य हुआ? अगर आप यहाँ देखेंगे तो बल की दिशा भी ये है, विस्थापन की दिशा भी ये है, तो कार्य हमारा मैक्सिमम होगा जो कि कितना होता है? डायरेक्ट एफ डी। अगर आप देखेंगे यहाँ पर एफ कितना है? 12, डी कितना है? 5, तो सरल सा आंसर है 60 जूल। ये सिर्फ मैं आपको यूं समझा रहा हूं बिकॉज यहाँ पर कार्य की दिशा और विस्थापन की दिशा क्या है? समान है, यानी कि सेम है। तो ये हमारा पहला केस हो गया और उसका मैंने आपको उदाहरण समझा दिया। अब चलते हैं केस नंबर सेकंड पे। केस सेकंड क्या कहता है? अब केस सेकंड ये कहता है, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है, हमने बोला कि ये मेरा बल है, या समझ लो ये मेरा विस्थापन है और ये मेरा बल है। अब दोनों के बीच में एंगल कितना है? 90 डिग्री। यानी कि जब मेरा थीटा 90 डिग्री हो, जब मेरा कार्य और विस्थापन के बीच का कोण कितना हो? 90 डिग्री, तब हमारा कार्य कितना होता है वो हमें निकालना है। तो कार्य का फॉर्मूला लगा लेते हैं। अच्छा ध्यान रखना, कॉस 90 डिग्री कितना होता है? कॉस 90 डिग्री जीरो होता है। कितना होता है? जीरो। तो अगर मैं यहाँ पर F into D into zero भी करता हूँ तो मेरा कार्य कितना आ गया? जीरो। यानी कि कोई भी कार्य नहीं होगा। देखो कार्य नहीं होने के तीन कारण हो सकते हैं।
पहला कारण ये है कि कोई बल ना हो, दूसरा कारण ये है कोई विस्थापन ना हो। आप धक्का तो लगा रहे हैं पर अगर बॉक्स नहीं हिल रहा, अगर बॉक्स अपनी जगह पर कायम है तो भी कार्य नहीं होगा। तो दो तरीके तो हो गए, कार्य नहीं होगा। तीसरा तरीका कार्य नहीं होने का ये है कि आपका बल भी लग रहा है, विस्थापन भी हो रहा है, पर दोनों के बीच का कोण कितना है, 90 डिग्री। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। अब कई बच्चों को क्या लगता है, कई बच्चों को लगता है कि अब ये कार्य मेरा जीरो आ गया तो ये मेरा मिनिमम कार्य है, पर असल में ये मिनिमम कार्य नहीं होता, क्योंकि कार्य एक स्केलर राशि है, एक अदिश राशि है, तो यहाँ पर नंबर की बात हो रही है, तो जीरो एक नंबर है यहाँ पर, है ना। तो ध्यान रखना यहाँ पर जीरो से भी कम हमारा कार्य होगा, आगे जाके हम तीसरे केस में पढ़ेंगे। तो ध्यान रखना ये न्यूनतम नहीं होता, ये जीरो होता है, पर मैं ये नहीं कह रहा कि ये जीरो कम होता है, जीरो होता भी जीरो, बट हमारा कार्य माइनस में भी जाता है, तो इसीलिए इससे भी कम कार्य हो सकता है, तो ये हमारा न्यूनतम कार्य नहीं है। बात समझ में आ गई सभी को? तो ये हमारा केस टू था। यही चीज़ मैंने यहाँ लिखी है, आप चाहो तो यहाँ पर पढ़ लो, वही सेम चीज़ है कि जब बल और विस्थापन परपेंडिकुलर हो यानी कि लंब हो, उस केस के अंदर कार्य हमारा जीरो होता है। अच्छा, यहाँ गलत लिखा हुआ है, ये न्यूनतम कार्य नहीं होगा, ठीक है, ये न्यूनतम कार्य नहीं है, आगे जाके मैं भी आपको समझाऊंगा, ठीक है। चलिए तीसरा केस आता है जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है। तीसरा केस आप अच्छे से समझना। तीसरा केस आ रहा है, तीसरा केस आ रहा है कि जब आपने जब आपने किसी पर बल इस दिशा में लगाया पर विस्थापन इस दिशा में हो रहा है। मैं आपको क्वेश्चन भी करके बताऊंगा कि इसका कैसे आप आंसर निकालेंगे, ठीक है। नहीं, मैक्सिमम नहीं होता जीरो डिग्री पर, अच्छा हाँ जीरो डिग्री पर मैक्सिमम होता है, नब्बे डिग्री पर जीरो बता रहे हो, ठीक है। तो ध्यान रखना इस केस में हमारा थीटा कितना है, नब्बे डिग्री। इसको हम बोलते हैं कि जब हम दोनों के बीच का कोण 180 डिग्री हो यानी कि विपरीत हो। आप बल लगा रहे हो इस दिशा में, विस्थापन हो रहा है इस दिशा में, तो इसका मतलब क्या है, दोनों के बीच का एंगल कितना है, 180 डिग्री है। और जब हमारा एंगल 180 डिग्री होता है तो कॉस 180 हमारा माइनस एक होता है। अब इसका मान जब मैं इसमें रखूंगा तो मेरा कार्य आ जाएगा माइनस का एफ डी। अब ध्यान रखना माइनस का एफ डी है तो ये संख्या माइनस में आ रही है क्योंकि ये एक नंबर है, ये एक स्केलर क्वांटिटी है, एक अदिश राशि। अदिश राशि में हमें पता है कि हमारा जो नंबर होता है वो एक तरीके से संख्या है, है ना। तो संख्या की अगर बात करें तो प्लस की संख्या जीरो और माइनस की संख्या, उसमें छोटा कौन सा होगा, माइनस की संख्या। बात समझ में आ गई सर? तो जीरो हुआ तो करते शून्य हुआ या कम हुआ?
समझ में नहीं आया कुंदन, एक बार वापस लिखो, मुझे क्वेश्चन समझ में नहीं आया, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ देखो कार्य क्या हो रहा है, माइनस का एफडी हो रहा है, तो इसका मतलब यहाँ पर कार्य माइनस का है। आप मुझे खुद बताओ, प्लस का पाँच, जीरो और माइनस का पाँच, इसमें सबसे छोटा कौन सा है, माइनस का पाँच। तो ध्यान रखना कार्य जो होता है वो न्यूनतम होता है 180 डिग्री पर, यानी कि अगर आप देखेंगे 180 तो ये हो जाएगा नेगेटिव होता है सिसोदिया, क्यों नहीं होता? नहीं नहीं नहीं, किसने कहा प्लस ही लेना है? I don't know किसने आपको ऐसे बोला है, बट ऐसा जरूरी नहीं है कि नेगेटिव क्यों नहीं हो सकता कार्य। अभी मैं आपको एक चीज़ समझा देता हूँ, यहाँ पर कार्य एक संख्या है, सदिश राशि नहीं है, डायरेक्शन नहीं है, माइनस एक नंबर है, और माइनस कार्य का मतलब होता है एनर्जी का लॉस। आप अगर किसी पे कार्य करते हैं तो आपकी ऊर्जा जाती है, आपकी ऊर्जा जाएगी तो माइनस का कार्य हो सकता है ना। यानी कि ये कहने का मतलब है कि कार्य माइनस का भी हो सकता है, प्लस का भी हो सकता है और जीरो भी हो सकता है। क्यों? क्योंकि कार्य एक नंबर है, नंबर प्लस माइनस हो सकता है ना। बात समझ में आ गई? हाँ, फिजिक्स की लैंग्वेज में हो सकता है। क्लियर है? हाँ, रियल में नहीं होता, बाकी फिजिक्स में अपन जो पढ़ते हैं तो माइनस का कार्य लेते हैं। अभी मैं आपको एक क्वेश्चन समझाऊंगा, अब उसको आप ढंग से समझना। पहले आप ये वाला केस समझ गए। अब मैं आपको ना एक सिंपल सा पहले एक एग्जांपल देता हूँ और मैं समझाता हूँ ये तीनों कार्य कैसे लगेंगे। एक ही क्वेश्चन में मैं आपको तीनों कंडीशन समझा दूंगा, ठीक है। अभी मैं बता रहा हूँ, आप कह रहे हो रियल में नहीं होता, रियल में बताता हूँ, सुनना क्वेश्चन देखना। मैं ये कहना चाहता हूँ कि नेगेटिव कार्य अपने आप नहीं होता, नेगेटिव कार्य के लिए पॉजिटिव कार्य होना जरूरी है। अपने आप नेगेटिव कार्य नहीं होगा, नेगेटिव कार्य तब होगा जब ऑलरेडी पॉजिटिव कार्य हो रहा है। अब सुनना मेरी चीज अच्छे से, ठीक है। उदाहरण के तौर पर मैं आपको बोलता हूं कि एक वस्तु है, ठीक है, ये दो केजी की है। कितने की है? दो केजी की। अब इस पे एक बल लग रहा है इधर दस न्यूटन, अच्छे से सुनना, इधर एक बल लग रहा है दो न्यूटन, क्या लग रहा है? दो न्यूटन, ठीक है। और ऊपर एक बल लग रहा है दस न्यूटन और नीचे एक बल लग रहा है दस न्यूटन। समझ में बात आ गई? एक वस्तु है दो केजी की जिसपे चार बल लग रहे हैं, ठीक है। अब थोड़े बाद, टाइम बाद ये ब्लॉक इधर से इधर आ गया और इसने जो विस्थापन किया है वो इस दिशा में किया है, लेट से दस मीटर। कितना विस्थापन किया है? दस मीटर। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर टोटल कितने बल लग रहे हैं, तो आप बोलेंगे यहाँ पर चार बल लग रहे हैं, एक बल, दूसरा, तीसरा और चौथा। तो पहली चीज तो आप हमेशा ध्यान रखना कि जितने जितने बल होंगे उतने कार्य होंगे। अब मेरा प्रश्न यहाँ पर यह है कि यहाँ पर टोटल कार्य इस ब्लॉक पे कितना हुआ है।
अब आप सोचेंगे सर टोटल कार्य कैसे निकालें। अब आप देखेंगे यहाँ पर चार बल है, तो अगर चार बल हैं तो इसका मतलब चारों बल कार्य करेंगे। हो सकता है किसी का कार्य जीरो हो, किसी का कार्य प्लस का हो, किसी का कार्य नेगेटिव का हो, और एंड में आप सबको जोड़ दो तो आप टोटल कार्य यहाँ से निकाल सकते हैं। अगर मैं अभी आपको बोलूँ कि नेट या फिर टोटल कार्य क्या होगा, तो आप बोलेंगे डब्ल्यू वन, क्योंकि ये तो एक अदिश राशि है ना, नंबर है, नंबर को तो आप जोड़ सकते हो, घटा सकते हो ना, ठीक है, यहाँ तो कोई वेक्टर का कोई प्रॉब्लम नहीं आ रहा है। तो हमें टोटल कार्य निकालना है तो हम हर बल से कार्य निकालेंगे और एंड में इनको जोड़ देंगे तो हमें हमारा टोटल कार्य मिल जाएगा। अब आप देखिए यहाँ पर सिंपल सी चीज़ है, एक नंबर वाले बल को देखें, किसको देखें, एक नंबर वाले बल को। एक नंबर वाला बल कहाँ लग रहा है, ऊपर की ओर, बट विस्थापन आगे की ओर हो रहा है दस मीटर, कोण कितना है नब्बे डिग्री, तो इसके द्वारा कार्य कितना हो गया, जीरो हो गया कि नहीं हो गया, बात समझ में आ गई। तो यहाँ मैं इसकी जगह लिख देता हूँ जीरो प्लस। अब सिमिलरली अगर आप देखेंगे ये चौथे नंबर वाला जो है, चौथे नंबर वाला भी कार्य जीरो ही करेगा। क्यों करेगा, अगर आप ढंग से देखें तो ये चौथे नंबर वाला भी तो नब्बे डिग्री बना रहा है, भले आप नीचे की ओर बना रहा है उससे क्या पड़ता है, ये तो मेरा विस्थापन है दस मीटर, पर ये कार्य कहाँ लग रहा है, फोर्स कहाँ लग रहा है, नीचे की ओर दस न्यूटन, अभी भी कोण कितना है नब्बे डिग्री, तो ये बल की वजह से कार्य कितना है, तो डब्ल्यू फोर भी हो गया जीरो, तो इसकी वजह से भी कार्य शून्य। यहां तक बात समझ में आ गई। अब मेरी बात सुनना, अब यहां पर बात आती है कि ये दो न्यूटन की, अब ये दो न्यूटन कहां लग रहा है, अगर आप देखेंगे कि वस्तु तो आगे की ओर जा रही है दस मीटर विस्थापन से, पर पर एक बल जो इसकी विपरीत दिशा में लग रहा है तो वो कौन सा है, दो न्यूटन। कितना है, दो न्यूटन। तो आप खुद देखो ना इन दोनों के बीच का एंगल कितना है, एक सौ अस्सी, तो ये नेगेटिव कार्य कर रहा है। क्या कर रहा है, नेगेटिव कार्य। तो अगर ये नेगेटिव कार्य करेगा तो ये मेरा डब्ल्यू थ्री है, तो डब्ल्यू थ्री हो जाएगा माइनस का टू इंटू टेन, आंसर कितना आ गया, माइनस का बीस जूल। आप बोलोगे सर माइनस में नहीं होता, माइनस में आया, अब यहाँ पर पुट कर दो तो डब्ल्यू तीन की जगह क्या आ जाएगा, माइनस का ट्वेंटी हो गया। अब बात आती है डब्ल्यू टू की, इस वाले बल की, जो कि बहुत सिंपल है। ये वाले बल की दिशा इस तरफ है, कितनी है, दस न्यूटन, विस्थापन भी इस जगह है दस मीटर, तो ये हमारा पॉजिटिव कार्य करेगा, तो ये मेरा डब्ल्यू टू हो गया, तो ये हो गया दस इंटू दस, कितना हो गया सौ जूल, कितना हो गया सौ जूल। तो इसको भी यहाँ पुट कर देते हैं प्लस सौ, तो आप देखेंगे ये मेरा टोटल है, तो जीरो प्लस सौ माइनस बीस तो कितना हो जाएगा, प्लस का अस्सी जूल। क्लियर हो गया सभी को।
अस्सी जूल आंसर आ जाएगा। वेरी गुड राम, बिल्कुल सही जवाब। अच्छा, अभी मैं आपको वही समझा रहा था कि नेगेटिव कार्य कैसे हुआ। नेगेटिव कार्य हो सकता है अगर वस्तु आगे जा रही है और वो इस कोई बल उसको खींच रहा है, उसकी वजह से आगे जा रही है, तो घर्षण बल जो होता है, जो फ्रिक्शन फोर्स होता है, वो तो हमेशा पीछे लगता है। तो उस बल के द्वारा तो नेगेटिव कार्य हो रहा है, और नेगेटिव कार्य का मतलब होता है कि उसने उसमें से एनर्जी ले ली। आप खुद सोचो, मैंने इसको 100 जूल एनर्जी दी डब्बे को, तो डब्बा 100 जूल से आगे जाना चाहिए ना, यानी कि अगर मैंने इसको 100 जूल ऊर्जा दी तो वो 100 जूल ही कार्य में बदला है, तभी तो वो आगे गया है। पर होता क्या है कि मैं लगा 100 जूल रहा हूं, बट बॉक्स तक जाएगा सिर्फ 80 जूल। क्यों? क्योंकि वो 20 जूल जो एनर्जी का लॉस हुआ है वो घर्षण की वजह से हो गया है, फ्रिक्शन की वजह से हो गया है। तो नेगेटिव कार्य अपने आप नहीं होता है। ऐसा नहीं है कि एक बॉक्स पड़ा है और नेगेटिव कार्य हो रहा है, ऐसे नहीं होगा। नेगेटिव कार्य तब होता है जब वस्तु पॉजिटिव कार्य करती है, फिर उसमें हम नेगेटिव कार्य निकाल के उसको माइनस कर देते हैं। यहां तक बात समझ में आ गई सभी को? लखाधीर समझ में आ गई ये बात? क्लियर है? चलिए एक क्वेश्चन और देखते हैं इस पे, ताकि हम इस पर और ढंग से बात को समझें। ठीक है, पहली चीज हमेशा ध्यान रखना कि कार्य जो होता है वो बल की दिशा देखो, विस्थापन की दिशा देखो और दोनों के बीच का कार्य निकालो। या तो वो पॉजिटिव होगा, नेगेटिव होगा या वो जीरो होगा। तो एंगल देखने जीरो डिग्री, नब्बे डिग्री और एक सौ अस्सी डिग्री। अब मैं फिर यहाँ पर कह रहा हूँ कि ये डिपेंड करता है क्वेश्चन टू क्वेश्चन कि कौन सा एंगल नब्बे डिग्री होगा, कौन सा एंगल जीरो डिग्री होगा, कौन सा एंगल एक सौ अस्सी डिग्री होगा। ठीक है, मैं एक क्वेश्चन आपको और देता हूँ, इसको अच्छे से समझना, बहुत अच्छे से समझना। ठीक है, अभी अपने पास टाइम है तो हम अच्छे समझ समझ के आगे चलेंगे। ये मेरा पाँच के जी का एक ब्लॉक है, ठीक है, पाँच के जी का ब्लॉक है। अभी ये सतह पे पड़ा है। अब इसको कोई ऊपर से खींच रहा है सौ न्यूटन से। कितने से खींच रहा है? सौ न्यूटन से। कैसे ले जा रहा है इसको? ऊपर की ओर। और ये थोड़े टाइम बाद ये बक्सा ऊपर पहुंच गया, ठीक है, थोड़े टाइम बाद ये बक्सा ऊपर पहुंच गया और इसने जो विस्थापन किया है वो किया है दस मीटर। कितना किया है? दस मीटर। इसको हमने ऐसे खींचा तो ये ऊपर चला गया, ठीक है। अब ये कह रहा है एक बल यहां पर भी लग रहा है सौ न्यूटन का, एक बल यहां पर भी लग रहा है सौ न्यूटन का, और एक बल जो है जो नीचे की ओर लग रहा है जो कि है लेट्स से पचास न्यूटन का। कितने का? पचास न्यूटन का। बात समझ में आ गई? अब आप मुझे बताओ, विस्थापन देखना ऊपर की तरफ हो रहा है, विस्थापन मेन होता है। आपको बताना है इसका टोटल कार्य कितना होगा। इस बक्से को जब हम ऊपर उठा रहे हैं तो इस पे कुल कार्य कितना होगा। चलिए निकाल के बताएं।
कुल कार्य कितना होगा? 500 जूल। सिंपल क्वेश्चन है, देखो बात समझना। अब यहां पर हर एक फोर्स को देखो, ये मेरा फर्स्ट फोर्स, ये सेकंड, ये थर्ड, ये फोर्थ। जितने फोर्स उतने कार्य। टोटल यहां पर कितने का होंगे आपके फोर्स? टोटल चार फोर्स होंगे। अब सुनना मेरी बात, पहला फोर्स है आपका ये वाला, ये वाला जो फोर्स है ऊपर वाला वन वाला, ये लग भी ऊपर की ओर रहा है और विस्थापन भी ऊपर की ओर है, तो ये पॉजिटिव कार्य करेगा। तो ये वाला जो है ये ऊपर की ओर कार्य करेगा डब्ल्यू वन, और ये कितना हो जाएगा सौ इंटू पाँच, तो पाँच सौ जूल हो गया। कितना हो गया? पाँच सौ जूल। अब मेरी बात सुनना, अब नीचे वाले बल को देखो, नीचे वाला बल कहाँ लग रहा है? ये, इसको ऐसे समझते हैं। देखो जो ये पहले वाले फोर्स की बात कर रहा हूँ एफ वन, ये हमारा पहला फोर्स है। पहला फोर्स कार्य कितना करेगा? ये पॉजिटिव कार्य कर रहा है। क्यों? क्योंकि बल की दिशा विस्थापन की दिशा एक ही है। तो ये कितना कर रहा है? 500 जूल। कितना कर रहा है? 500 जूल। समझ में आ गया। अब आप F2 की बात करो, F2 कौन सा है? ये F2 करेगा जीरो कार्य। क्यों करेगा? क्योंकि यहां पर बल की दिशा और विस्थापन की दिशा कैसी है? लंब है, तो आंसर क्या हो जाएगा? जीरो। अगर मैं बात करूं चौथे बल की, चौथा बल जो है ये इंपॉर्टेंट है, ये लेट से W4 कार्य कर रहा है। तो अब यहां पर देखना, ये बल लग रहा है नीचे की ओर, कितना? 50 न्यूटन, और विस्थापन हो रहा है ऊपर की ओर, कितना? 10 मीटर। कितना? 10 मीटर। तो कितना होगा? तो ये हो जाएगा, अच्छा मैंने पांच कर दिया क्या? सॉरी सॉरी दस है यहाँ, सॉरी सॉरी वो पांच मल्टीप्लाई कर दिया, वो दस से मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा हजार, ठीक है। अच्छा यहाँ आ जाओ, तो अब ये देखिए ये ऊपर लग रहा है, ये नीचे लग रहा है, तो ये 180 है, तो ये माइनस का 500 जूल हो जाएगा, हो गया। और अगर हम F3 की बात करें तो इसका भी कार्य जीरो होगा। क्यों? क्योंकि 90 डिग्री एंगल बन रहा है। तो कुल मिला के सारे कार्यों में देखोगे तो पॉजिटिव कार्य कितना है? हजार जूल है, नेगेटिव कार्य कितना है? माइनस है। तो हमारा फाइनल आंसर आ जाएगा 500 जूल। आई थिंक अब सभी को समझ में आ गया होगा यहाँ पर क्या सीन है, ठीक है। हाँ वो सॉरी मैंने पाँच से मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। सभी बच्चों को क्लियर है ये चीज़? तो मैंने आपको कॉन्सेप्ट क्लियर कर दिया, आई होप सभी को समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पर मैंने कुछ उदाहरण दिए हैं, अब ये कोई क्वेश्चन नहीं है बट हमें समझना है प्लस का कार्य कब होता है, माइनस का कार्य कब होता है, ठीक है, और जीरो कब होता है। उसके लिए सर नहीं समझ में, क्या समझ में नहीं आया?
सिंपल सी चीज है, चार बल हैं, विस्थापन की दिशा आपको पता है ऊपर है, तो ये वाला बल और विस्थापन की दिशा ऐसी होगी तो ये जीरो डिग्री बनाएगा। ये वाला बल और विस्थापन की दिशा 90 डिग्री होगी तो ये जीरो कार्य करेगा। ये वाला बल और विस्थापन इनके बीच का भी 90 डिग्री, ये भी जीरो कार्य करेगा। नीचे वाला बल और विस्थापन ऊपर वाला तो ये नेगेटिव कार्य करेगा। बस हो गया। तो ऊपर वाला पॉजिटिव कार्य, नीचे वाला नेगेटिव कार्य, दोनों को जोड़ना है बस। समझ में आ गया कुंदन? चार बल हैं, चार कार्य होंगे, सबको जोड़ दो। दो कार्य तो जीरो आएंगे, एक कार्य प्लस का आएगा, एक कार्य माइनस का आएगा। जो प्लस का आएगा वो आएगा हजार जूल, जो माइनस का आएगा वो आएगा माइनस पाँच सौ जूल। दोनों को जोड़ोगे तो प्लस का पाँच सौ जूल ही तो आएगा। समझ में आ गया कुंदन? कुंदन समझ में आया? ओके। अच्छा, मैं इस क्वेश्चन की बात कर रहा था। बेसिकली यहाँ पर दोनों में लिखा हुआ है हिंदी इंग्लिश, बस आपको यहाँ पर देख के ये बताना है कौन सा कार्य इसमें प्लस का है, कौन सा कार्य इसमें नेगेटिव का है, कहाँ पर जीरो हो सकता है। ठीक है, पहला कह रहा है pushing a box through a distance, एक बॉक्स को दूर से धकेलना, को दूर से धकेलना यानी कि आप उसको बॉक्स को धकेल रहे हो, तो यहाँ पर हमारा प्लस का कार्य होगा, क्योंकि धकेलने के लिए आपको धक्का ऐसे देना पड़ेगा, धक्का ऐसे दोगे बॉक्स आगे जाएगा, प्लस का कार्य। Lift a book through a height, ये आपके पास एक बुक है, इसको आपने उठाया, इसको आपने उठाया, लिफ्ट किया है, बुक को आपने ऊपर उठाया है, तो बल की दिशा भी ऊपर, विस्थापन की दिशा भी ऊपर, तो ये भी प्लस का कार्य है। बात समझ में आ गया। अगला, अगला कह रहा है work done by force of gravity on object when lifted. अब सुनना, पहली चीज तो गुरुत्वीय बल कहां लगता है? हमेशा नीचे की तरफ। कहां लगता है? हमेशा नीचे की तरफ। अब ये कह रहा है कि एक ऑब्जेक्ट को ऊपर उठाया एफ बल से तो ये ऊपर गया, पर ये कह रहा है गुरुत्वीय बल के द्वारा किया गया कार्य। अब आपने तो इसको ऊपर उठाया, अगर हम ये वाले बल से बात करें तो प्लस का कार्य है, बट अगर मैं नीचे वाले बल से बात करूं, गुरुत्वीय बल तो हमेशा नीचे लगता है, तो ये लग रहा है नीचे, वस्तु जा रही है ऊपर, नेगेटिव कार्य, तो ये बन जाएगा नेगेटिव। क्या बन जाएगा? नेगेटिव। वापस समझना यहाँ पर, ये थर्ड वाला बहुत इंपॉर्टेंट है। Work done by force of gravity on object when lifted, जब एक ऑब्जेक्ट को उठाते हैं तो गुरुत्वीय बल कितना कार्य करता है? नेगेटिव करता है। क्यों? क्योंकि विस्थापन की दिशा ऊपर, बल की दिशा नीचे, 180 डिग्री। जीरो नहीं होगा, थर्ड का आंसर होगा माइनस का। क्लियर है?
Fourth, work done by friction when we walk, जब हम चलते हैं घर्षण बल के द्वारा किया गया कार्य नेगेटिव, तो ये भी हमारा नेगेटिव हो जाएगा, तो फोर्थ भी हमारा नेगेटिव। आगे चलो, पुशिंग अ वॉल, जब आप एक दीवार को धक्का देते हो तो दीवार हिलती है क्या? दीवार नहीं हिलती, तो इसका मतलब zero. Walking while holding an object, एक वस्तु को मैंने पकड़ा है और चल रहा हूं तो कार्य जीरो, ये तो मैंने आपको पहले भी बताया था, ठीक है। थर्ड वाला रिपीट कर देता हूं, थर्ड वाले में किसी को अगर प्रॉब्लम है तो सुनना। पहली चीज तो ये, थर्ड वाले में गुरुत्वाकर्षण बल आपको पता होना चाहिए। गुरुत्वाकर्षण बल किसी भी वस्तु के हमेशा नीचे की ओर लगता है। कहाँ लगता है? नीचे की ओर। जब हम चलते हैं, जब हम चलते हैं, सॉरी ये तो चलने वाला नहीं, समझ लो मेरे पास पेन है, क्या है? पेन है। ये पेन को मैंने ऊपर उठाया, तो ये जो मैंने बल से इसको ऊपर उठाया है ये तो पॉजिटिव कार्य कर रहा है, पर अगर मैं बोलूं इस पेन पे लगने वाला गुरुत्वाकर्षण बल कहाँ है, तो वो कहाँ है? नीचे की ओर। पर विस्थापन कैसे हो रहा है? ऊपर की ओर। तो ये प्लस का विस्थापन ऊपर की ओर हो रहा है, पर ये गुरुत्वाकर्षण बल नीचे की ओर लग रहा है, तो दोनों के बीच का एंगल कितना है? 180 डिग्री। तो ये नेगेटिव कार्य करेगा। लखादीर, समझ में आ गया? ओके, आई होप सभी को मज़ा आया होगा, चीज़ें समझ में आई होंगी, क्योंकि ये कई बार हम बहुत शॉर्ट में पढ़ के कर देते हैं आगे, बट कई बार हम इसमें कंफ्यूजन हो जाता है कि कब प्लस का है, कब माइनस का है, कब जीरो है। तो मैंने आपको सारी चीज़ें अच्छी से रिपीट कर दी है। आई होप सभी को ये सारे केसेस समझ में आ गए होंगे। ये जस्ट एक एक्सरसाइज है समझाने के लिए कि पॉजिटिव का कार्य कहाँ होता है, नेगेटिव का कार्य कहाँ होता है और जीरो कार्य कहाँ होता है, ठीक है। आई होप सभी को मज़ा आया होगा आज की क्लास के अंदर। इसी तरीके से पढ़ते रहें। सोमवार को हम वापस मिलेंगे यही चैप्टर के साथ। तब तक आप सभी अपना ख्याल रखना, खुश रहना, पढ़ते रहना और मेहनत करते रहना। तब तक सभी को मेरी तरफ से, शौर्य भारत टीम की तरफ से जय हिंद, वंदे मातरम।